फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, IGNOU ने आपके लिए दो बहुत बड़ी गुड न्यूज़ जारी की है। जैसा कि आपको वेट था कि री-रजिस्ट्रेशन की जो Last Date है उसे आगे भी एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और आपके फ्रेश Admission की Last Date को इसे एक्सटेंड किया जाएगा नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, IGNOU ने आपके फ्रेश Admission और re-registration की Last Date को एक बार फिर से एक्सटेंड कर दिया है। जिन भी स्टूडेंट्स को Admission लेना है वो Admission ले सकते हैं। जिन भी स्टूडेंट्स को अपना नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट सेमेस्टर में re-registration करवाना है वो re-registration करवा सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर re-registration के पोर्टल पे जाएंगे तो जनवरी 2024 सेशन के लिए जो पहले Last Date 20 मार्च थी, अब इसे 31 मार्च तक एक्सटेंड कर दिया है। पहले दो सौ रुपये लेट फाइन के साथ आप यहाँ पर re-registration करवा सकते थे, पर अब यहाँ पर लेट फाइन को पाँच सौ रुपये बढ़ा दिया गया। पाँच सौ रुपये लेट फाइन आपका लगेगा, साथ के साथ आपके जो भी re-registration की फ़ीस है वो लगेगी। तो 31 मार्च तक जो भी स्टूडेंट्स अपना re-registration नहीं करवा पाए हैं, 31 मार्च तक आप अपना नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट सेमेस्टर में re-registration करवा सकते हैं। अगर re-registration आपने नहीं करवाया तो आपका छः मंथ या फिर पूरा साल बर्बाद हो सकता है। इससे इसलिए आप अपनी डिग्री टाइम पर कंप्लीट करना चाहते हैं तो re-registration टाइम से करवा लें। इसके बाद आपके जो फ्रेश Admission, जैसा कि आप जानते हैं कि IGNOU में जनवरी 2024 सेशन के लिए फ्रेश Admission चल रहे हैं। आप ऑनलाइन चाहे डिस्टेंस ओडीएल मोड में Admission ले सकते हैं। तो Admission के लिए Last Date पहले 20 मार्च थी, अब इसे 31 मार्च तक एक्सटेंड कर दिया है। यहाँ पर आपको बताया गया है आपके सर्टिफिकेट सेमेस्टर बेस्ड और मेरिट बेस्ड प्रोग्राम जो हैं उन्हें छोड़कर आप किसी भी प्रोग्राम में Admission ले सकते हैं। यानी कि आपके सर्टिफिकेट जो छः छः महीने के प्रोग्राम है और सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम और जो मेरिट बेस्ड प्रोग्राम है उन्हें छोड़ के सभी की डेट को एक्सटेंड कर दिया। आप किसी बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री या डिप्लोमा या पीजी डिप्लोमा प्रोग्राम में Admission ले सकते हैं। बाकी सेमेस्टर बेस्ड और सर्टिफिकेट बेस्ड प्रोग्राम में Admission नहीं ले सकते हैं। तो ये आपके जो 31 मार्च तक Admission की Last Date है इसे बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तो I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।